ओके गाइस, सो अगर आप एक एसयूवी खरीदना चाह रहे हैं और मार्केट में आप फॉर्च्यूनर और एंडेवर का नाम सुन सुनकर बोर हो चुके हैं, सो गाइस इस वाली वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूं एक ऐसी एसयूवी के बारे में जो एकदम फुली फीचर से लोडेड है और मार्केट में आते ही ये तबाही मचा देगी। सो गाइस इस वाली वीडियो में हम बात करेंगे एमजी की GLOSTER के बारे में। सो गाइस एमजी लॉन्च करने वाली है एमजी की GLOSTER, जो कि सबसे सबसे बढ़िया कार होने वाली है एमजी की तरफ से, क्योंकि गाइस इसके कुछ फीचर्स ही ऐसे हैं जो इस कार को एकदम बढ़िया बनाते हैं। सो चलिए गाइस सबसे पहले हम बात कर लेते हैं GLOSTER के इंजन के बारे में। सो गाइस इसमें आपको 2.0 litre twin turbo charged diesel engine देखने को मिल जाएगा। ओके गाइस, सो अब हम बात कर लेते हैं इस कार के फ्रंट लुक्स के बारे में। सो गाइस सबसे पहले इसमें आपको 360 डिग्री कैमरा दिया गया है जो ऑटोमेटिक पार्किंग असिस्ट में हेल्प करता है। एंड उसके बाद आपको 6 पार्किंग सेंसर्स दिए गए हैं। एंड गाइस इस कार में आपको ऑटो पार्क असिस्ट का फीचर भी दिया गया है। एंड गाइस यही फीचर है जो इस कार को काफ़ी ज़्यादा स्पेशल और प्रीमियम बना देता है। And guys auto park assist सिर्फ और सिर्फ BMW, Volvo इन सारी कार्स में देखने को मिलेगा। सो गाइस अब हम बात करते हैं इस कार के हेडलैम्प्स के बारे में। तो इसमें आपको टू एलईडी प्रोजेक्टर्स दिए गए हैं विद डीआरएल्स एंड इसके नीचे आपको हेलोजन फॉग लैम्प्स देखने को मिल जाएंगे। एंड अगर हम बात करते हैं इस कार के ओवरऑल फ्रंट लुक के बारे में तो इसे बोल्ड और मस्कुलर लुक दिया गया है। सो गाइस अब हम बात करते हैं GLOSTER के व्हील्स के बारे में। सो इसमें आपको 19 इंच के एलॉय व्हील्स देखने को मिल जाएंगे एंड इसके बाद आपको automatic adjustable side mirrors with turn indicators देखने को भी मिल जाएंगे। एंड गाइस जस्ट मिरर्स के नीचे आपको 360 डिग्री कैमरा देखने को मिल जाएगा जो कि पार्किंग में हेल्प करता है। एंड इसके बाद आपको सिल्वर कलर की रूफ रेल भी दी गई है। सो गाइस अब हम लोग बात कर लेते हैं GLOSTER के बैक लुक के बारे में। सो सबसे पहले इसमें आपको एलईडी टेल बैक लैम्प्स देखने को मिल जाएंगी विद टर्न इंडिकेटर्स के साथ। एंड उसके बाद आपको इसके नीचे एमजी और GLOSTER की बैचिंग देखने को मिल जाएगी। एंड then back में भी आपको 360 degree camera and parking sensors provide कराए गए हैं। एंड इसके बाद आपको बूट ओपन और क्लोज करने के लिए ऑटोमेटिक बटन्स भी दिए गए हैं। And guys without off roading SUV को चलाने का मजा बिल्कुल भी नहीं आता है। सो गाइस इस कार में भी आपको ऑफ रोडिंग का फीचर दिया गया है। सो आप मजे से इस कार के साथ ऑफ रोडिंग भी कर सकते हैं। ओके गाइस, सो अब हम लोग बात कर लेते हैं इस कार के इंटीरियर के बारे में। सो इसका जो इंटीरियर है वो काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम है। सो सबसे पहले इसमें आपको लेदर डैशबोर्ड देखने को मिल जाएगा एंड then इसके बाद आपको 8 इंच का डिजिटल डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा एंड then उसके बाद आपको काफ़ी बड़ा touch screen infotainment system देखने को भी मिल जाएगा। एंड गाइस बैक में भी आपको काफ़ी ज़्यादा स्पेस प्रोवाइड कराई गई है। सो आप आराम से बैक सीट पे बैठ सकते हैं। एंड गाइस इस कार की सीट भी काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है और जितनी भी सीट्स हैं इस कार में वो सारी की सारी टोटली लेदर वर्कड हैं। एंड गाइस इसके बाद आपको इस कार में पैनोरामिक सनरूफ भी प्रोवाइड कराया गया है। सो गाइस अब हम लोग बात कर लेते हैं GLOSTER की Launch Date के बारे में।
So guys Gloster की जो एक्सपेक्टेड Launch Date है वो है अक्टूबर 2020। सो गाइस अब हम लोग बात कर लेते हैं इस कार के इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में। एंड गाइस इस पॉइंट को जानने के लिए आप काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हैं। सो गाइस ये पॉइंट है प्राइस के बारे में। सो गाइस MG Gloster का जो एक्सपेक्टेड प्राइस रहेगा वो रहेगा 35 lakhs to 45 lakhs. And guys यही लगभग सेम प्राइस आपको फॉर्च्यूनर, एंडेवर इन सारी कार्स में भी देखने को मिल जाएगा। Okay guys, so at last हम लोग बात कर लेते हैं MG Gloster के राइवल्स के बारे में। सो गाइस MG Gloster के जो राइवल्स होंगे वो होंगे Toyota Fortuner and Ford Endeavour. And guys ये दोनों एसयूवी भी काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हैं। सो गाइस अब देखने की बात ये होगी कि कौन सी एसयूवी सबसे ज़्यादा सेल होगी और कौन सी एसयूवी सबसे ज़्यादा पॉपुलर होगी। सो गाइस आई होप कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करिएगा, इस वीडियो को शेयर भी करिएगा। एंड मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay tuned to Aviral ROCKZ and SUBSCRIBE TO Aviral ROCKZ.